जैहिन सातियों स्वागत है आपका सेल्प स्टेटी के लासे स्विस्वमित जैन यूटूब चैनल में दोस्तों आज के वीडियो में हम आपको एक फणी ट्रेट लिकर किया हैं जिसमें हम आपको बताने वाले मद्द प्रदेश की राश्टी उध्यान जी हां दोस्तों अगर आप MPTAT exam की तयारी कर रहे हैं MPPSC exam की तयारी कर रहे हैं MPSI jail प्रहरी या MPP police exam की तयारी कर रहे हैं तो यह वीडियो आपके लिए हैं पूरा वीडियो जरूर देखें और फणी ट्रक के माद्यम से आपको याद करवाओंगा पूरे के पूरे राश्ट्य उध्यान आज आज आपको कुछ भी नहीं करना सिर्फ वीडियो देखना है आपको याद हो जाएंगे पूरे राश्ट्य उध्यान ठीक है तो जो भी हमारे नए साती है वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बैल आइकन को आपको अवस्च दवाना है ठीक है और इसके पहले मैंने बहुत स राश्ट्य उध्यान आपका सिवपरी में है और यहाँ पर पन्ना राश्ट्य उध्यान है पन्ना में संजय राश्ट्य उध्यान आपका सीडी में है ठीक है और यहाँ पर आपका जीवास्म राश्ट्य उध्यान है ठीक है और बांधोगल राश्ट्य उध्यान है आपका सत्पड़ा, खंडवा में ओमकारिस और डाइनस और धार इस प्रकार से हमें पूरे के पूरे ये राष्ट उध्यान याद करना है दोस्तों ठीक है तो आज हम आपको ट्रिक भी बताएंगे और साथ में आपका टेस्ट भी करवाएंगे दोस्तों अब आपको बताना है दोस् राष्ट उध्यान कहां पर है मंडला में अब एक चीज बताना दोस्तों काना मतलब क्या स्रीकर्ष्ण को बोलते काना और यह हैं दोस्तों काना जी और काना को देखकर क्या हो गया मंडोला काना को देखकर मंडोला तो काना राष्ट उध्यान कहां पर होगा मंडला मंडोल काना को देखकर मंडूला तो काना राश्चुद्यान कहां पर होगा आपका मंडूला में हुगा ना आपको याद विल्कुल तो ऐसे बने रहें दोस्तों यहां पर देखते हैं अपन यह है दोस्तों मंडूला कहां पर है यह आपका मंडूला है और काना राश्चुद्यान है आपका मंडला में, ठीके, तो इसको आपको याद रख ले ना, मंडला, ठीके, अंगला दोस्तो आपको बधाना बांधौगलराः श्टूद्यान कहां पर रइस्ते थे, बांधौगलराः श्टूद्यान कहांपर दो सेकंड आपको दिय आती हैं तब आपका right answer हो जाएगा दूस्तों ओमरिया कहां पर है ओमरिया और दोस्तों बांध्रिया से क्या होता है कि बांध्र दोव these by अबरक्षपे इनको और आपको बांध दिया जाए तो क्या निकल जाएगी पूरी उमरिया निकल जाएगी आप बंदे रहोगे पूरी उमरिया निकल जाएगी तो यहां से क्या बांध उगड बांध दिया जाए तो उमरिया निकल जाएगी उमरिया ठीक है तो याद रख ले नहीं ऐसा ही बांध उगड से बांदाओगण राश्ट्युद्यान कहां पर है ओमरिया याद रख लेना यहाँ पर बांदाओगण में सफेश सीर पाए जाते हैं यह भी याद रखना अंगला देखो दोस्तों ओमकारेसो राश्ट्युद्यान कहां पर है ओमकारेसो राश्ट्युद्यान आपको दो सेकंड दिये जाते हैं आप जल्दी से बताना कमेंट के माध्यम से और आपको लाइक भी करना है वीडियो अगर आपको ट्रेक अच्छी लग रही है आपको याद हो रहा है तो ओमकारिस्टो राश्ट्युद्यान कहां इस्तित है तो आपको बिल्कुछ साई आंसर हो जाएगा दोस्ति कहां पर है खंडवा अब एक चीज बताना ओम ऐसा ब्रहत मंत्र है सभी धर्मों में पाये जाता है इसका क्या नहीं किया जा सकता खंडण नहीं किया जा सकता खंडण तो ओमकारिस्टो राश्ट्युद्यान कहां पर हो ओम आया, तो वह लिए सर ओम और ओम ऐसा मंत्र है, जिसका खंड नहीं हो सकता, अर्थात खंडबा, तो ओमकारीस्व राष्टि उद्यान कहां पर हो जाएगा? खंडबा में, ठीक है, हुआ ना आपको याद, ठीक है, यहाँ पर देखो दोस्तों, यह है खंडबा, यह खंडबा है, और यहाँ पर आपका ओमकारी सो राश्ट्य उध्यान है, खंडबा में, ठीक है, ओमकारी सो राश्ट्य उध्यान, यह खंडबा है, MP में, तो याद तो आपने बिल्कुश सही आंसर बताया है दोस्तों क्या बताया सिव़ीומцев और चिंद्बाडा यह देखो दोस्तो यह पेंच राष्टयुद्यान में यह पर आपको दिख रहे हैं जंगली जानबर यहां पर तो यह पेंच राष्टयुद्यान कहा पर है चिंदबाडा में है, सिवनी और चिंदबाडा में, तो दोस्तों कभी आप सिवजी से पैंच नहीं लडाना, सिवजी से पैंच नहीं फसाना, नहीं तो आपको क्या कर देंगे, छेद देंगे, तो छेद से चिंदबाडा, और किस से नहीं फसाना हमें, सिवजी से पैंच नह पहसाना नहीं तो क्या कर देंगे छेद देंगे तो पैंच राष्ट्युद्यान आपका कहा हो जाएगा सिवनी छिंदबाडा अगर आपको छिंदबाडा लगाना है और सिवनी अकिला आए तो सिवनी और सिवनी छिंदबाडा आए तो दोनों को लगा देना ठीक है ऐसे याद रख लिना है कि पैंच राश्ट्युद्यान हमें कि पैंच नहीं फसाना सेउजी से हैना नहीं तो यह क्या कर देंगे छेद देंगे तो सिवनी चिंदवाडा में कौन से राश्ट्युद्यान होगा पैंच राश्ट्युद्यान ठीक है याद रखेंगे दोस्तों आप सत पुड़ा राश्ट उद्यान कहां पर है आपने पढ़ा होगा पहले कि सत पुड़ा के घने जंगल उंगते यन मने जंगल है ना सुना है आपने तो आपको बताना है सत पुड़ा राश्ट उद्यान कहां इसते थे दो सेकंड दिये जाते आपको तो आपका बिल्कुत सही आंसर हो जाएगा दोस्तो हो संगाबाद कहां परस्तेते हो संगाबाद और सत्पड़ा के घने जंगलों में अगर आपको जाना है तो हो संगा हो संगा कोई अगर आपके तभी जाना है आप संगा होए संग होए है ना तो सत्पड़ा के घने जंगल हो संगाबाद हो ना संगा वो ले हाँ है संग तो सत्पड़ा में तभी जाना क्योंकि यहां की जंगल घने है तो हो संग तभी हमें जाना है सत्पड़ा के तो हो संग है और यह हैं दोस्तो कि कितने घने जंगल हैं यहां पर आप देख रहे होंगे और अगला देखें दोस्तो पन्ना राश्च जुद्यान कहां पर पन्ना पन्ना से आपको नहीं लग रहा पन्ना काफी के पन्ना काफी के पन्ना और पन्ना राश्टी उद्ध्यान कहां पर हो जाएगा तो यहाँ पर आपका निदिया है option और आपको option जो हो जाएगा वो कहा हो जाएगा पन्ना राश्टी आपका होगा दोस्तों कहाँ पर छतर पर पन्ना कहाँ पर है छतर पर और पन्ना में ठीक है और पन्ना में आपको याद रखने ना है कि छत पर पन्ना फैल गए चत पर पन्ना फैल गए तो पन्ना राश्ट्यूद्यान चतरपुर और पन्ना में होगा यह चीज आपको याद रखनी है यहाँ पर ओफसन देना भूल गए तो चतरपुर और पन्ना में है ठीक है कौन सा पन्ना राश्ट्यूद्यान यहाँ पर देख लेते हैं दोस्तों यह है पन्ना राष्ट्य उध्यान ठीक है यह पन्ना राष्ट्य उध्यान है और यह पन्ना छतरपुर में फैला हुआ इसका छेत्रपल ठीक है तो आपको याद हुआ होगा अंगला बताना दोस्तों आपको फासिल राष्ट्य उध्यान कहां पर है फासिल राष्ट युद्यान तब आपने बिलकुत सही बताया है कहां पर है दिंडोरी अब एक चीज बताना दोस्तों फासिल से यहां पर इसको इतना करो तो क्या जाएगा फासी और जब किसी को फासी होती है तो क्या होती है दिंडोरी पिट जाती की नहीं तो फासिल राष्ट उध्यान दिंडोरी अपन बोलते ना यार कि बात को गुप्त रहे दो दिंडोरी मत पीटो बोलते वह है दिंडोरी तो फासिल लगती है तो दिंडोरी पिट जाती है तो फासिल राष्ट उध्यान दिंडोरी में ठीक है अब आपको याद रख लेना है धीक है, यह है आपका डिंडोरी, अंगला कोस्चिन है दोस्तों आपका संज़य राश्चि उध्यान कहाँ पर है, संज़य, तो दो स्किंड में आपको उत्तर बताना है, और आपका बिल्कुन सही आंस्र हो जाएगा कहाँ पर है, सीधी, सीधी, यह हैं दोस्तों संजय गांदी और यह बड़े कैसे थे सीधे थे कैसे थे सीधे थे तो आपका संजय राष्ट्य उध्यान कहां पर होगा सीधी क्योंकि जो संजय गांदी थे वो कैसे थे सीधे तो संजय राष्ट्य उध्यान सीधी ठीक है यह है दोस्तों आपका सीधी सीध झिला और यहाँ पर है आपका राश्थी ये संज Review कैसी सीधी थे आपसे में कभी प्रस्चन पूछ SP-1 के अब बोलोगे सर सिधे थे सन्जे राश्थ गढ़ा कहां पर होगा सीधी में हैना होड़ा याद हो रहा है, तो लाइक ज़रू करें, अब आपको बताना है माधोग राश्टियूद्यान कहां पर है, माधाओ, तो आपका बिल्कुछ सही आंसर क्याँ हो जाएगा, माधाूर राश्टियूद्यान है, कहां पर, सिव पूरी में, अब दोस्तों माधाव आन्यिक कौन, क तो माधाव राष्ट्युद्यान कहाँ पर होगा शिवपुरी यानि कि जो बेकल्प नमबर ए है वो बिलको सही हो जाएगा है और यह प्रिथम परेटर नंगर है मद्देप्रदेश का प्रिथम परेटर नंगर कौन सा है शिवपुरी है शिवपुरी में तात्या टोपे को भी फांसी दी गई थी तो माधाव राष्ट्युद्यान आपका सिवपुरी में है फिलाल एतना आपको याद रखना है अंगला देखते हैं दोस्टो शिवपुरी यह है आपका सिवपुरी यहाँ पर माधव राश्ट्युद्यान है आपका स्यूपुरी में ठीक है अंगला देख लो डाइनासौर राश्ट्युद्यान कहाँ पर है डाइनासौर डाइनासौर बताना है हमें दो सेकंड आपको दिये जाती है तब आपका राश्ट्या उत्तर हो जाएगा दोस्तु आ को आप इसके दांत अगर एक दांत आपको लग गया तो काई की खून की धार निकलाएगी तो डाइनासोर का दांत लग गया तो क्या निकलाएगी धार निकलाएगी तो डाइनासोर राश्चुद्यान कहां पर होगा धार में होगा की नहीं होगा होगा ना क्योंकि डाइनास पूरे की पूरे राष्टी उध्यान याद हो गए हैं तो लाइक करके अपने मित्रों तक सेयर जरू कर दीना ठीक है और यह है दोस्तों आपका धार और धार है तो यहाँ पर आपका डाइनसुर राष्टी उध्यान है धार में ठीक है याद रख लेना अब आपको अंगला बताना दोस्तो बन बिहार राष्ट उध्यान कहां पर है दो सेकंड में आप अपना उत्तर बता देना और आपका बिल्कुछ सही आंसर क्या हो जाएगा जल्दी से कमेंट में लेकें उत्तर होगा दोस्तो भोपाल कहां पर है भोपाल बन में बिहार कौन कर रहेते कौन कर रह रहे थे बन में बिहार कर रहे थे राजा होते हुए भूपाल होते हुए भी क्या कर रहे थे बन में बिहार कर रहे थे तो बन बिहार आपको याद रख लेना रामायन आपने देखी होगी आपको याद होगा कि बन में बिहार कौन रहे थे भूपाल भू के पाल यानि प्रत् बोपाल है और बोपाल में आपका बन बेहार राष्टियुद्यान है ठीक है इसको याद रखेंगे अंगला क्वेश्चन है दोस्तो कुनो राष्टियुद्यान कहां पर है कुनो तो आपने बिलको सही आंसर बताया है 2018 में नया बना है और इसको मिला कर MP में पूरे 12 राष्टियुद्यान हो गए हैं और आपका बिलको सही आंसर होगा सेवपोर्प मुरेना दोस्तो आपको पता है कौनों कौनों पर सेवपोर्प मुरेना तो आपसे पूचा जाएगा कौनो राष्टियुद्यान कहां है कौनो पालपुर तो कौनो राष्टियुद्यान अब बताया था कौनों तो कौनों कौनों पर सिव मुरेना तो याद रखने ना कुनो राष्ट उद्यान सिव पोर मुरेना ठीक है आपको याद हो गया होगा दोस्तों अब वीडियो को सभी लोग लाइक जरू करेंगे और यह है आपका सिव पोर ठीक है यहाँ पर है आपका कुनो राष्ट उद्य ठीक है अब आपको याद हुआ होगा और वीडियो को सभी लोग लाइक जरू करेंगे इसी प्रकार से फन्नी ट्रेक रोज में आपको देता हूँ पूरा वीडियो जरूर देखें वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके अपने मित्रों तक बॉट्स आप फेस